कहते हैं अगर किसी चीज को दिल से चाहो तो पूरी काइनात उसे तुमसे मिलाने में लग जाती है शारुखान की फिल्म का ये डायलॉग कॉमेडियन भारती सिंग की लव लाइफ पर बिल्कुल परफेक्ट बैठता है भारती हर्श को एक होने में भी कई मुश्किले आई और इनकी लव स्टोरी में भी विलन की एंट्रे हुई थी जिसका खुला साख खुद भारती ने एक शो के दौरान किया था दोनों ने एक साथ कई शो होस्ट किये हैं जिन में से एक है इंडिया बेस डांसर इस डांस रियालिटी शो के एक एपिसोड में कपल बेहत इमोशनल हो गए थे तब ही अपनी प्रेम कहानी बताते हुए हर्श ने कहा कि कई सालों तक वो दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस रहे फिर उन्हें एहसास हुआ कि जो खूबियां भारती में है वो आज की लड़कियों में नहीं है वही भारती ने भी हर्श के लिए वैसा ही महजूस किया इस तरह दोनों का प्यार परवान चड़ा लेकिन जब उन्होंने अपने घरवालों को इस बारे में बताया तो परिवार वालों ने इस रिष्टे को मन्जूर करने से मना कर दिया खास्तोर पर भारती के घरवाले हर्श संग उनके रिष्टे के लिए राजी नहीं थे भारती ने बताया कि वो भी जिद पर अड़ गई और कहा कि शादी करेंगी तो हर्श से वरना सारी उम्रग घर बैट कर परिवार की सेवा करेंगी उनकी इन बातों को सुनकर कॉमेडियन के घरवाले पिगल गए और रिष्टे के लिए हाँ कह दी बतातें कि हर्श और भारती की शादी 3 दिसंबर 2017 में गोवा में हुई थी दोनोंने डेस्टिनेशन वेडिंग की थी उनकी शादी के फांक्षिन पांच दिनों तक चला था भारती सिंग जहां फेमस कोमेडियन है वही उनके पती हर्श स्क्रिप्ट राइटर है भारती पॉपलारिटी और पैसे दोनों के मामले में अपने हर्श से आगे है रह चके हैं बता दे कि भारती की कमाई करोडों में है आपको जानकर हैरानी होगी कि भारती सोशल मीडिया से ही साल में करोडों रुपई कमा लेती है जी हाँ भारती के इंस्ट्राग्राम पर 3 मिलियन से जादा फॉलोर्स है इसके अलावा भारती ब्रांडिट कपलों से लेकर इनहेलर, कॉस्मेटिक ब्रांड, ओनलाइन गेम अप्लिकेशन तक कई ब्रांड को प्रोमोट करती है घबरों की माने तो इनहें ही प्रोमोट करके भारती साल में एक से दो करोड रुपे कमा लेती है खैर, आपको भारती और हर्श की जोड़ी कैसी लगती है, हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो, पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले